तो दोस्तों, इस साल की सबसे महंगी फिल्म ponniyin selvan रिलीज हो चुकी है और रिलीज होते ही इस फिल्म ने कई सारे झंडे गाड़ दिए हैं। यह मूवी अपने बजट, स्टार कास्ट और परफॉर्मेंस की वजह से बहुत सारी सुर्खियां बटोर रही है। तो आइए जानते हैं इस मूवी से जुड़ी सात ऐसी फैक्ट जो कि आपको बिल्कुल ही पता नहीं होंगे। ponniyin selvan एक तमिल नोवेल पर आधारित है जिसका नाम भी ponniyin selvan ही था और जिसे कल्कि ने लिखा था। फिफ्टीज के टाइम में ponniyin selvan का राइट्स एम जी रामचंद्रन ने मात्र दस हजार रुपए में खरीदा। एम जी रामचंद्रन तमिल सिनेमा के एक लेजेंडरी एक्टर हैं और वह तमिलनाडु के सीएम भी रह चुके हैं। पी एस वन के डायरेक्टर मणि रत्नम ने एक बार 1994 में भी पी एस वन को बनाने की कोशिश की थी। 1994 में भी इस मूवी का बजट उन्होंने 100 करोड़ रखा था, जिसकी वजह से यह मूवी बन नहीं पाई और अब इस मूवी का बजट 500 करोड़ है। शुरुआत में मणि रत्नम ने पी एस वन को एक स्टैंड अलोन मूवी बनाने की कोशिश की थी और धीरे धीरे उन्हें एहसास हुआ कि इतने ब्रॉड स्टोरी को सिर्फ तीन घंटे में नहीं दिखाया जा सकता, जिसकी वजह से इसके दूसरे पार्ट भी अब आएंगे। 2010 में ponniyin selvan के स्टार कास्ट में महेश बाबू और विजय थालापति को भी शामिल किया गया और उन दोनों का टेस्ट फोटोशूट भी हुआ था, पर बजट की वजह से फिल्म आगे नहीं बढ़ पाई। ponniyin selvan आईमैक्स फॉर्मेट में रिलीज होने वाली पहली तमिल मूवी बनेगी। ponniyin selvan Tamil film industry की दूसरी सबसे महंगी फिल्म है। तो अगर आपने भी ponniyin selvan देखी है तो आप इसे कितनी रेटिंग देंगे हमें कमेंट में जरूर बताएं। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।